What's up guys, कैसे आप लो, मैं वो आपका नितिन कुमार, आपके फिटने चाल पिजिसका नाम है, नितिन कुमार फिटनेस दोस्तों, आप बलकिंग करना चाहते हो, आप मास गेन करना चाहते हो, आप वेड गेन करना चाहते हो इसलिए आपको कार्बर्ड की इंटेक ज़्यादा लेने पड़ी है, आम तरबर हम क्या करते हैं, कार्बर्ड की इंटेक ज़्यादा लेने के लिए, हम फूट्स का यूज़ ज़्यादा करते हैं, बट हम फूट्स पे कभी ध्यान ने देते हैं, इसलिए दोस्तों, कार्बर् पे हो आप जब बलकिंग पे हो जब आपको मास गेन करना है तो एक अच्छा फूड क्लीन फूड अगर आप लोगे तो आपकी बॉड़ी क्लीन गेन होगी अगर आपने बाट फूड खाया है तो आपके बॉड़ी का फैट परसेंटेज बढ़ेगा और गेनि जो हम चाहते थ उसी सब से नहीं हो पाईगी आपका बॉड़ी का फैट परसेंटेज बढ़ सकता है आपके एबड़नल पर आपके एपस पर फैट का परसेंटेज बढ़ेगा और इससे जो गेनिंग है वो अच्छी नहीं देखेगी और आपकी बॉड़ी जो आप चाहते थे वैसी नहीं इसलिए दोस्तों आपके डाइट में आपके फूट के साथ फूट्स को भी एमेद दो एसे कोंसे तीन फूट्स हमें लेने चाहिए जिससे हमारा प्रॉपर गेनिंग हो सकता है दोस्तों वीडियो अंतक देखें पूरा देखें क्योंकि आदूर आपके कुछ काम का नहीं ह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की गंटी को दबाना ना भूले क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिविशन आप तक पोचने लिए बेल आइकन की गंटी को ज़रूर सकती है फर्स फ्रूट है बनाना बहुत ही चीप है मार्केट में इजीली किदर भी अविलेबल हो जाता है बनाना में सबसे ज़्यादा पोटेशियम पाया जाता है एंड सेकेंड ती इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा भी बनाने में पाया जाती है जब दोस्तों हम बनाना में 89 कैलरीज पाय जाती है 89 में से 23 ग्राम आपको कारवर्ट मिलेंगे प्रोटीन और फ्राट्स की मात्रा बहुत ही कम रहती है ना के बराबर है इसलिए दोस्तों अच्छे एनर्जिक लिए मास गेन बलकिंग लिए बनाना आपके डायट में आप ज़रूर यूज क खाणे को वही बहीत बढ़िया है ुसलिए दोस्तों मैंगो एक बेस्ट कारवर्ट का सोर्स है विटैमिन century की मात्रा पाई जाती है विटैमिन सी हमारे वे इमनीटी सऊपने का काम करता है इसलिए मैंगो एक कारवर्ड़ का सोर्स होने के बशूद विटैमिन सी का भी सोर मैंगो आप मिल्क शेक के जरीय भी ले सकते हो मैंगो में आप वे प्रोटीन डाल के भी ले सकते हो 100 ग्राम मैंगो में 60 ग्राम कैलरीज पाई जाती है उसमें से करीबन 16% कालबरेट की मादर होती है इसलिए दोस्तों bulking mass gaining के लिए मैं रेकमेंड करूंगा मैंगो इसलिए दोस्तों सीजनेबल फूट है जब सीजन आए तब दबा के मैंगो घाईए थर्ड फूट है पाइनापल 100 ग्राम पाइनापल में करीबन 50 क्यालरीज पाई जाती है 50 calories में 13 gram का carbs का प्रमान रहता है fat and protein की मातरा ना के बराबर है बहुत कम लोग pineapple का use अपने diet में करते हैं क्योंकि pineapple एक तो उसकी skin बहुत हाड रहती है चोप करने के लिए भी हाड है दोस्तों मुझे इसा रखता है body तो हमें बनानी है इसलिए इतना तो हम कर सकते हैं market में easily कहीं भी available हो जाता है 50-60 रुपे में पूरा pineapple मिल जाता है एक pineapple आपका एक हपता या करीबन पास से 6 दिन चल सकता है इसलिए दोस्तों carbohydrates के लिए best source pineapple भी आपके diet में आप ज़रूरी यूज़ कीजिए pineapple खाने से आपकों की रोशनी अच्छी हो सकती है pineapple से skin अच्छी रह सकती है इसलिए दोस्तों pineapple food का सेवन आपके diet में होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों actually देखा जाए तो ये तीन फूड carbs के एक बहुदी अच्छे source है आम तोर पर हम जब body बनाते हैं supplement, अंडे, chicken, mutter इस पे हमारा focus ज़्यादा रहता है ये तीन फूड पे अगर आपने focus किया तो definitely दोस्तों आपका mass gain and bulking हो सकता है दोस्तों एक बात ध्यान रखना supplement खली 10% हमें help करेंगे अगर आपका 90% diet अच्छा हो तो 10% supplement आपको help करेंगे इसलिए दोस्तों natural diet पे आपका focus होना चाहिए 10% supplement आप तब जाके स्तमाल कीज़े जब आपका diet 90% याने आपका diet में से इतना protein ना है तब आप protein के लिए supplements का use कीज़े इसलिए दोस्तों mass gain in के लिए bulking के लिए and weight gain in के लिए banana, mango and pineapple का आपके diet में होना बहुत ज़रूरी है ये 3 fruits को use कीज़े and mass gain कीज़े ओफ ये सारे tips आपके lifestyle में आपको improve करने में help करें दोस्तों वीडियो कैसा लगा comment box में ज़रूर comment कीज़े वीडियो अच्छा लगे तो एक like ज़रूर कर देना अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर देना thanks watching this video take care and bye guys